हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में लो कॉस्ट में foundation का वर्क कैसे होता है, सो इस वीडियो में आपको प्रॉपर देखने को मिलेगा कि कैसे लो कॉस्ट में हम एक दो रूम का या टॉयलेट बाथरूम का जो foundation का वर्क करते हैं वो कैसे हम कम से कम खर्च में कर सकते हैं। अभी आप जो देख रहे हो ये नींव का काम चल रहा है और नींव के ऊपर ये जो दस इंच ब्रिक्स लगाई गई है, डबल ब्रिक है लगी हुई, तो साढ़े चार इंच एक ब्रिक है और इसके दस इंच जो ऊंचाई की गई है इसकी। सो इसके अंदर दो दो steel यूज़ किए गए हैं, दो दो सरिये, और उसके बाद में इसमें concrete की गई है। प्लिंथ बीम के मुकाबले प्लिंथ बीम अगर इसमें ऊपर लगाते हैं, टाई बीम जिसे बोलते हैं, तो उसमें कम से कम चार चार सरिये यूज़ किए जाने थे और सरिये का जो वज़न है वो कम से कम सत्तर से अस्सी किलो तक जाना था। तो अभी इसका वज़न है जो सरिये steel का दो दो यूज़ किए गए हैं इसमें, जिसकी ये लंबाई है, जो लंबाई और चौड़ाई दोनों चालीस फीट बनती है और दो लेंथ चूज़ की गई है, दो दो, दो लेंथ चूज़ की गई है। एक तरफा नौ फीट नाइन फीट है और दूसरी तरफ सिक्स फीट है इसमें। तो इस तरीके से ये कम से कम वज़न तीस से पैंतीस किलो बनता है steel का जो हमने यूज़ किया है और उसके बाद इसमें concrete की है की गई है। ये प्लिंथ बीम के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा सस्ता पड़ता है। अगर आप चाहें तो आप अपने घर में एक दो रूम बनाने हैं जहाँ टॉयलेट और बाथरूम बनाना है तो उसमें ये foundation यूज़ कर सकते हो। ठीक है जी, ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, कोई भी इसमें आगे जाकर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स, जैसे बड़ी बड़ी इमारतों में हाइट में पिलर यूज़ करते हैं, वैसे ही इसमें कोई हाइट में पिलर भी नहीं हमने यूज़ किया। ये बिल्कुल सिंपल ही foundation बनाई गई है, जितनी ज़्यादा सिंपल है उतनी ही ज़्यादा ये स्ट्रॉन्ग है। तो गाइस, वीडियो में जानकारी अच्छी लगी हो तो channel ko subscribe कर दें ताकि और भी आगे आपको वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। So thank you so much.